Hello friends, welcome to Divy kitchen. आज दिव्य किचन में हमने पापड़ी चाट बनाई, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुई और बहुत कम टाइम में। तो आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी पापड़ी चाट बन के तैयार होगी। तो ये देखिए, हमने एक कटोरी मैदा लिया है, उसमें हम two table spoon refined oil डालेंगे, फिर इसको अच्छी तरीके से मिला लेंगे। फिर इसमें हम टेस्ट के अनुसार थोड़ा सा नमक डालेंगे, फिर इसको भी अच्छी तरीके से हम मिला लेंगे। फिर चेक करेंगे कि हमारा मोयन तो ठीक है कि नहीं। ये देखिए, इस तरीके से चेक करेंगे, मुट्ठी बांधेंगे तो हमारा मोयन परफेक्ट है। फिर थोड़ा सा पानी डालकर हम अपना डो तैयार कर लेंगे। फिर हम अपनी पापड़ी तैयार करेंगे। तो ये देखिए, छोटी छोटी सी लोइयाँ लेकर इस तरीके से बेल लेना है। इसी तरीके से सारा पापड़ियाँ हमको बेल के तैयार करना है। फिर इस कांटे की चम्मच की मदद से इस तरीके से इसमें होल कर लेना है, जिससे तलते टाइम ये फूल ना जाए, नहीं तो गोलगप्पे की तरह बन जाएगी हमारी पापड़ी। तो ये देखिए, इस तरीके से हमने ढेर सारा बेल के तैयार करके रख लिया है। अब हम अपना पापड़ी तलेंगे। तो ये देखिए, हमने गैस पे कढ़ाई चढ़ाई दी थी पहले से, तेल भी गर्म हो गया था। इस तरीके से डाल के हम अपनी पापड़ी तलेंगे। और पापड़ी तलते टाइम आप इतना ध्यान दीजिएगा कि गैस की फ्लेम एकदम लो रखनी है, तभी हमारी पापड़ी अच्छे से कुरकुरी बन के रेडी होगी, नहीं तो सब लूज़ हो जाएँगी हमारी पापड़ी। ये देखिए कितनी अच्छी पापड़ी हमारी बन के तैयार हुई। अब हम अपना, अब हम अपना मसाला तैयार करेंगे। इसका आलू का मसाला बनाना है तो सबसे पहले पैन में हम तेल डालेंगे। ये हमने गाजर बारीक कट करके रखा है थोड़ा सा, और थोड़ा सा हरी मटर लिया है। इसको तेल में डालकर अच्छी तरीके से हम फ्राई करेंगे। फिर थोड़ा सा नमक डालकर हम इसको थोड़ी देर ढक देंगे। इसको अच्छी तरीके से मिलाकर हम ढक देंगे। फिर इस ढककर थोड़ी देर जब पका लेंगे तब इसको खोलेंगे तो इसमें हम हल्दी पाउडर और थोड़ा सा धनिया पाउडर हाफ टेबल स्पून ये इस तरीके से डालकर हम इसको अच्छी तरीके से मिला लेंगे। फिर तीन आलू हमने बॉयल करके रखा है, फिर उसको भी हम डालकर अच्छी तरीके से हम अपना आलू फ्राई करेंगे। आपको आलू मैश करके नहीं डालना है, इस तरीके से डालकर उसी में फ्राई करते करते आपको इसमें आलू तोड़ फोड़ना है। ये देखिए हमारा आलू तैयार हो गया अब स्टफिंग। अब हम इसमें सारी पापड़ियों में आलू लगाएंगे जो हमने तैयार किया है मसाला। फिर उस पर हम इमली की चटनी डालेंगे। आपको जैसी चटनियाँ पसंद हो, खट्टी मीठी, आप उस तरीके से इस पर डाल सकते हैं। हम मीठी चटनी डाल रहे हैं इमली की। उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी दही। फिर हम जो प्याज और धनिया बारीक कट करके रखा है और हरी मिर्च, उसको डालेंगे।
और सेव वाली नमकीन डालेंगे। फिर उसमें थोड़ा सा काला नमक और जीरा पाउडर डालेंगे। तो हमारी चाट रेडी है। आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा, आप बाहर का चाट खाना बिल्कुल भूल ही जाएँगे। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।